Good evening students, Good evening, sir. God bless you all और welcome to my YouTube channel Baloni Sir Commerce Classes में आपका स्वागत है। मैं पढ़ा रहा हूं आपको basis of accounting chapter number 4 TS Grewal का, और इससे प्रीवियस पार्ट्स जितने भी हैं मैंने बनाए हैं, जितने भी चैप्टर पढ़ाए हैं सबके यूट्यूब पे वीडियो मैंने अपलोड कर रखे हैं। जिन स्टूडेंट्स को पिछले पार्ट्स में या पिछले किसी चैप्टर में भी प्रॉब्लम्स है तो वो जाके देख सकता है। TS Grewal के कंप्लीट सोल्यूशन मैं आपको दे रहा हूँ और जुड़े रहिए मेरे साथ और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। रात को 9 बजे मैं रोज़ आपको मिलूंगा, रोज़ रात 9 बजे मेरी एक वीडियो जरूर आती है और एक शॉर्ट्स पूरे दिन भर में class 11th का या 12th क्लास का एक शॉर्ट जरूर देखने के लिए मिलता है। बिजनेस स्टडीज़ के लेके भी कई सारे शॉर्ट्स मैंने यूट्यूब पे अपलोड कर रखे हैं, देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं basis of accounting. वैसे तो basis of accounting बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर स्कूल में ये थ्योरी के रूप में भी पूछा जाता है और कई जगह इसकी जगह न्यूमेरिकल्स भी पूछे जाते हैं। आसान है, बहुत ही आसान है, सीधा सीधा कॉन्सेप्ट है, सीधी बात नो बकवास, वन शॉट में समझ में आएगा आपको। Cash basis of accounting का मतलब होता है जहां सारी ट्रांजेक्शन कैश में ली जाती है, मतलब जिनका पेमेंट कैश में कर रहे हो, रिसीव कैश में कर रहे हो, cash basis accounting में उ-, उसी को एंटर करेंगे। बेसिकली अगर मैं basis of accounting की बात करूं तो आपकी किताब में तो ये दो बेसिस दिया हुआ है, cash basis और मर्केंटाइल, ये cash basis और accrual basis. Accrual basis पे, ड्यू बेसिस पे खर्चे, ड्यू बेसिस पे आप इनकम भी मान लेते हैं, और cash basis पे आप ड्यू बेसिस पे और accrual basis पे इनकम नहीं मानते। जब तक कैश मिलेगा नहीं तब तक वो इनकम होगी नहीं। अच्छा एग्जाम्पल दूं, थोड़ा वन शॉट में क्लियर हो जाएगा। मान लेते हैं मेरी एक जनरल स्टोर की दुकान है और मैंने 5,000 रुपये का सामान बेचा, पैसा नहीं मिला मुझे आज, कोई एंट्री नहीं करूंगा अगर मैं Cash Basis पे कर रहा हूँ। मुझे 3 महीने बाद पेमेंट दिया उसने, तो 3 महीने बाद एंट्री करूंगा, आज नहीं करूंगा क्योंकि अगर मैं Cash Basis मेंटेन कर रहा हूँ। लेकिन मैं accrual basis मेंटेन कर रहा हूँ तो फिर मैं ड्यू बेसिस पे भी उसे इनकम मान लूँगा। और दूसरा एग्जाम्पल दूँ, तुम लोग मेरे से कोचिंग ले रहे हो, मुझे फीस दे रहे हो, अगर मैं cash basis accounting मेंटेन कर रहा हूँ तो मैं एंट्री करूंगा। मान लेते हैं तुम कहेंगे सर पापा बाहर गए हैं, 2 महीने बाद देंगे फीस, कोई बात नहीं, तो फिर मैं उसकी एंट्री भी 2 महीने बाद ही करूंगा, तो वो इनकम मेरी 2 महीने बाद की मानी जाएगी, आज की नहीं मानी जाएगी अगर मैं Cash Basis बना रहा हूँ। अगर मैं एक्रूअल बना रहा हूँ तो भैया जिस दिन तुमने यहाँ पे ज्वाइन किया उस दिन से तुम्हारा मीटर घूमना शुरू हो गया, तुम फीस दो ना दो वो मेरी इनकम मानी जाएगी और तुम्हारा खर्चा माना जाएगा accrual basis of accounting. बस यही है, समझ में आया? और समझाऊं आ गया? तो Cash Basis of Accounting का मतलब है जहां सारी ट्रांजेक्शन्स हम कैश में कर रहे हैं, कैश में ही एंट्री कर रहे हैं उसकी। Cash Basis of Accounting में क्या होता है, जितनी भी ट्रांजेक्शन्स होती है जिनका पेमेंट या रिसीव कैश में कर रहे हैं, वो पेमेंट कर रहे हैं तो खर्चा माना जाएगा, रिसीव कर रहे हैं तो इनकम मानी जाएगी। अब वो मान लेते हैं 2 साल पुराना कोई खर्चा है, वो इसका पेमेंट हम इस साल कर रहे हैं तो इसी साल का खर्चा माना जाएगा, 2 साल पुराना खर्चा नहीं माना जाएगा। अगर कौन सी अकाउंटिंग मेंटेन कर रहे हैं, Cash Basis. अगर accrual basis तो वो इस साल का खर्चा नहीं माना जाएगा, 2 साल पुराना खर्चा है, भले पेमेंट 2 साल बाद किया हो आपने।
आया समझ में? जैसे हमारे यहाँ क्या होता है, सैलरी जनवरी की फरवरी, फरवरी की मार्च में दी जाती है ना, और मार्च की कब देते हैं? अप्रैल। अप्रैल में तो फाइनेंशियल ईयर ही चेंज हो जाता है पूरा। अप्रैल में क्या होता है, फाइनेंशियल ईयर चेंज हो जाता है। तो जो अप्रैल में पेमेंट की जा रही है वो तो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में पहुंच गई, लेकिन accrual basis accounting maintain कर रहे हैं तो वो इसी फाइनेंशियल ईयर की मानी जाएगी, अगले फाइनेंशियल ईयर नहीं मानी जाएगी। लेकिन Cash Basis बना रहे हैं तो वो अगले साल की मानी जाएगी खर्चे। Cash Basis का सीधा सीधा फंडा है, जिस साल पे कर रहे हो उसी साल का खर्चा है, जिस साल मिल रहा है उसी साल की इनकम। समझ में आ गया? वन शॉट क्या कहा, जिस साल मिल रहा है उस साल की इनकम, जिस साल पे कर रहे हो उसी साल के खर्चे, चाहे वो पिछले दो साल के दो चाहे पांच साल के दो। जब दिया तभी खर्चा होगा, जब मिला तब इनकम मानी जाएगी Cash Basis में। लेकिन accrual basis क्या कहता है? Accrual basis ये कहता है आपका ड्यू हो गया तो भी इनकम है और ड्यू हो गया तो भी खर्चा है। अगर मैं accrual basis accounting maintain कर रहा हूं, मैंने बिजली का बिल तीन महीने से नहीं दिया, लेकिन ये बिजली का बिल खर्चा माना जाएगा, एक्सपेंसेस माना जाएगा, भले मैंने पे ना किया हो। समझ में आ गया? Accrual basis पे जब मैं पे करूंगा, accrual basis पे जब पे करूंगा तब भी वो खर्चा है, जब पे नहीं किया तब भी वो खर्चा है। ठीक है, जब पे कर दूंगा तो भैया जब तक पे नहीं किया तब तक माना जाएगा आउटस्टैंडिंग, और जब पे कर दिया तो खर्चा हो गया, खत्म हो गया ना आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, पेमेंट हो गया उसका। लेकिन Cash Basis कहता है ना भैया, दिया नहीं है तो इनकम भी नहीं है, दिया नहीं है तो खर्चा भी नहीं है और इनकम भी नहीं है, पे नहीं किया तो खर्चा नहीं है, मिला नहीं है तो इनकम नहीं है। समझ में आया? Cash basis of accounting बहुत आसान है। Transaction are recorded in the books of account on the cash being receive और पेड। जब आपको कैश में रिसीव हो रहा है या कैश में पेमेंट कर रहे हो तो वो अकाउंटिंग हमारी Cash Basis accounting मानी जाती है। बहुत ही सिंपल है। इसमें आउटस्टैंडिंग, प्रीपेड, एक्रूड इनकी एंट्री ही नहीं करते हम। अगर दिए हुए हैं तो हटा देंगे इन्हें। अगर आउटस्टैंडिंग दिए हुए हैं खर्चों में इंक्लूड है, मान लेते हैं मैंने एक लाख खर्चा किया, क्या बोल रहा हूँ देखो ध्यान दें, मुझे पांच लाख की सेल हुई जिसमें से मेरी पांच लाख की सेल में दो लाख की उधार सेल है, तो मेरी Cash Basis की सेल कितनी है, तो मेरी इनकम तीन लाख मानी जाएगी। अब खर्चे मान लेते हैं, खर्चे माइनस करते हैं, खर्चे मैंने एक लाख पचास हजार किए हैं जिसमें से पचास हजार आउटस्टैंडिंग है, तो पचास हजार हटा दो, सिर्फ खर्चा कितना हुआ एक लाख, तीन लाख में से एक लाख घटाओ, कितनी इनकम हुई दो लाख। समझ में आ गया? क्लियर है? एग्जाम्पल देखिए समझाऊं, क्वेश्चन कराऊं, कैसे कराऊं, क्वेश्चन करा दूं? चलिए क्वेश्चन कराते हैं। वैसे तुम्हारी TS Grewal 2024 में तो ये क्वेश्चन नहीं है, लेकिन 2023 के एडिशन में ये क्वेश्चन देखने के लिए मिल रहा है, तो मैं उसी का एक क्वेश्चन करा देता हूँ। एक एग्जाम्पल है, उसको लिख देते हैं, उसी से समझ लेते हैं, उससे दोनों समझ में आ जाएगा।
Example 1 TS Grewal, ठीक है। ये कह रहा है, क्वेश्चन तो मैंने यहाँ पे स्क्रीन पे है, जो ऑनलाइन भी है स्क्रीन पे देख लेना, मैं सिर्फ शॉर्ट ड्यूरेशन में लिख रहा हूँ, लॉन्ग मैंने आपको स्क्रीन पे दिया हुआ है, उससे आप पढ़ लेना। वैसे पढ़ के बता देता हूँ मैं आपको। ये कह रहा है during the financial year 2022-23 दिया हुआ है, तो हम एक साल आगे बढ़ा देते हैं इसको, ठीक है, करंट वाले में ले आते हैं। 2023-24 Ashok had the cash sales 3,90,000 and credit sale 1,60,000। His expenses for the year 2,70,000 out of 80,000 still to be paid. Find out the Ashok income 2023-24 following the cash basis of accounting. ठीक है, तो ये है क्वेश्चन, ये अनंत, सॉरी अनंत कह रहा मैं, भास्कर, क्वेश्चन है बेटा, दिखाओ जरा, फाइनेंशियल ईयर सही हो जाएगा हमारा ना। तो आप ये देख लीजिए, ये 2023 के एडिशन में ये क्वेश्चन है। During the year financial year 2023-24 Ashok ने कैश सेल्स कितने की? 3,90,000। एग्जाम्पल 1, देखो कैश सेल्स कितने की है हमारी, कितनी देर की है क्वेश्चन में? 3,90,000। और क्वेश्चन में क्रेडिट सेल्स भी दे रखी है। क्रेडिट सेल्स कितने की है हमारी? 1,60,000। ठीक है, एक्सपेंसेस कितने के हैं? 270, और जिसमें से 80,000 स्टिल टू बी पेड है। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस जो है वो 80,000, यानी कि टोटल खर्चे हमारे 270 के हुए, जिसमें से 80,000 रुपए के क्या है, आउटस्टैंडिंग है। क्वेश्चन समझ में आया? ठीक है, तो हमें ये वाली ट्रांजेक्शन तो करनी नहीं है Cash Basis पे, ये वाली भी नहीं करनी। इसमें से क्या करेंगे, अगर हमें cash basis accounting मेंटेन कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, अगर हम क्या बना रहे हैं, cash basis of accounting maintain, तो हम क्या लेके चलेंगे, कैश सेल्स। कितने की है हमारी कैश सेल्स? 3,90,000। क्रेडिट सेल को नहीं लेंगे, क्योंकि Cash Basis क्या कहता है, केवल कैश ट्रांजेक्शन को पकड़ो, क्रेडिट ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड नहीं करेंगे। समझ में आ रहा है शौर्य? ठीक है, अब लेस क्या करोगे, एक्सपेंसेस। एक्सपेंसेस कितने हुए थे? 270, जिसमें से आउटस्टैंडिंग कितने हैं, मैंने बताया था आउटस्टैंडिंग जितने भी होंगे वो सब माइनस कर देंगे। आउटस्टैंडिंग कितने के हमारे? 80,000। इसका मतलब हमने कितना पे किया है? 1,90,000। तो जो प्रॉफिट आया वो कितना आया हमारा? 2 lakh profit during the year. ठीक है, समझ में आया नहीं आया? आया समझ में? मानित क्लियर है? अगर हम इसको accrual basis पे बना रहे हैं, किस पे बना रहे हैं? Accrual basis पे। अब देखो कैसे बनाएंगे। अगर accrual basis पे मेंटेन कर रहे हैं तो मैंने क्या कहा था, accrual basis पे ड्यू बेसिस पे भी इनकम है और ड्यू बेसिस पे भी खर्चे हैं। तो जो उधार सामान बेचा है, क्रेडिट सेल की है, वो भी इनकम है हमारी, चाहे पैसा मिला ना हो, हमने तो सामान बेच दिया ना। जैसे मैंने अभी बताया था, तुमने मेरे यहाँ कोचिंग ज्वाइन की, भले फीस ना दी हो, पर मेरा मीटर तो घूम गया। अब तुम फीस दो या ना दो, मेरा मीटर घूम रहा है, इसका मतलब मेरी इनकम शुरू हो गई। जैसे स्कूल में तुमने एडमिशन लिया, फीस भले सबमिट ना कराई हो, लेकिन स्कूल का मीटर घूम रहा है। तुम दो महीने बाद भी स्कूल ज्वाइन करोगे तब भी तुम्हें फीस पूरी देनी पड़ेगी। तुम दो महीने में एक दिन भी स्कूल ना जाओ, फीस तुम्हें पूरी देनी पड़ेगी। समझ में आ गया? चलिए, तो एक्रूअल वो क्या मेंटेन कर रहे हैं? Accrual basis accounting maintain कर रहे हैं। तो accrual basis पे क्या लिखेंगे बताओ? इनकम क्या लेके चलेंगे? जो उसने कैश सेल्स की कितने की की है? 3,90,000 plus credit sale, credit sale कितने की की है? 1,60,000। जोड़ो कितना आ रहा है?
पाँच लाख पचास हजार।
5 लाख, ठीक है। और माइनस कर दो एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस पूरे 270 ही हैं, चाहे वो पेड हुए या ना पेड हुए। तो अगर आप चाहे वैसे दिखाओ कि भैया एक नब्बे प्लस अस्सी आएगा दो सत्तर ही बाहर। तो ये जो है आउटस्टैंडिंग इंक्लूडिंग है इसके अंदर। तो हमारी इनकम कितनी आई बताओ, कितनी आई? समझ में आई नहीं आया? कोई डाउट्स, कोई कंफ्यूजन? वन शॉट क्लियर? चलिए, तो यहाँ पे एक क्वेश्चन हमारा कंप्लीट होता है 1 और 2, जो एग्जांपल ये 1 भी है और यही एग्जांपल नंबर 2 भी दिया हुआ है TS Grewal में ही। सेम इसको दो तरीके से कराने के लिए कहा है उन्होंने, ठीक है। तो ये दोनों मैंने इसी में करा दिए, 1 और 2, ठीक है। तो यहाँ पे इसके बाद एक और एग्जांपल है, एग्जांपल नंबर 3, वो भी मैं करा देता हूँ, वो भी समझा देता हूँ। और फिलहाल इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको मैं एग्जांपल थर्ड को अगली क्लास में कराऊंगा। और थैंक यू, प्लीज़ जो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, वंदे मातरम, जय भारत।